हेलो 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 भैया, काहे चिंता कर रहे हो, कहां जा रहे हो? आठ नंबर तो लेके जाइए। आपको समझाता हूं आज पूरी isomerism. Isomerism क्या होता है? दो टाइप की isomerism है। आप ये छोटी सी बातें जानते हैं, आइसोस प्लस मेरोस, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जानते हो ना, इक्वल पार्ट जिन्हें रूम टेम्परेचर पे सेपरेट कर सकें आइसोमर्स होते हैं। देखो इधर क्या है isomerism दो, एक तो कनेक्टिविटी डिफरेंट के कारण। कनेक्टिविटी डिफरेंट का मतलब है एटम टूटकर, समझाता था, ए, कोई भी एटम टूटकर इधर से इधर टूट गया, लग गया, मतलब जहां कहीं भी बॉन्ड टूट गया और बॉन्ड टूट के एक एटम दूसरे पे चला गया तो वहां कनेक्टिविटी क्या हो जाएगी, अलग, मतलब जुड़ने का तरीका क्या हो जाएगा, अलग, जिससे क्या बनेंगे, स्ट्रक्चर अलग बनेंगे, और जब स्ट्रक्चर अलग बनेंगे तो नाम होगा स्ट्रक्चरल isomerism, ठीक है ना। यदि ऐसी isomerism मान लीजिए चैन में हो जाए, मान लो एक चैन पांच की है, एक चैन चार की है, चैन छोटी हो रही है, चैन isomerism, लेकिन फंक्शन ग्रुप सेम रहेगा। एक दूसरा क्या होता है, चैन तो सेम है, छह छह की है, एक में डबल बॉन्ड यहां है फर्स्ट पोजीशन पे, एक में डबल बॉन्ड है थर्ड पोजीशन पे, सब कुछ सेम, पोजीशन डिफरेंट, किसकी, मल्टीपल बॉन्ड, फंक्शनल ग्रुप या सब्स्टिट्यूएंट की, लेकिन आइसो इसमें क्या रहेगा, हमेशा फंक्शनल ग्रुप हमेशा सेम रहेगा। तीसरी है फंक्शनल ग्रुप isomerism. भाई फंक्शनल ग्रुप ही अलग होगा, यहां एसिड है, यहां एस्टर है, यहां साइनाइड है, यहां आइसोसाइनाइड है, यहां एल्डिहाइड है, यहां कीटोन है, फंक्शनल ग्रुप ही अलग, फंक्शनल ग्रुप isomerism. तीसरी देखिए जरा क्या है, आप लोग जैसे ही तीसरा देखेंगे, ये हो गई है साहब chain isomerism, position isomerism, functional group isomerism, ring chain, एक कंपाउंड ओपन में है, दूसरा कंपाउंड क्लोज में है, दिख जाएगा ना, एक ओपन में एक क्लोज में है, डीयू वगैरह सब सेम रहेगा, समझ मारना, रिंग चेन isomerism. और ऐसा जो कि बाइवेलेंट पॉलीवेलेंट फंक्शन ग्रुप होते हैं, उनके दोनों तरफ यदि आप ग्रुप की अल्टा पलटी कर देते हैं, यहां वाला को यहां पलट देते हैं, यहां वाले को यहां पलट देते हैं, यदि ग्रुप की अल्टा पलटी हो जाए तो क्या होते हैं, मेटामर्स। क्या होते हैं, मेटामर्स। और लास्ट में क्या होती है, टोटोमेरिज्म। ये जीओसी का पार्ट है टोटोमेरिज्म। ऐसे कंपाउंड जिनका एच निकलने के बाद नेगेटिव रेजोनेंस करे, संसार का हर कंपाउंड टोटोमेरिज्म देगा, और जिसका एनायन ज्यादा स्टेबल या प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल होगा उसका इनोल कंटेंट ज्यादा बनेगा। ये आगे आपको जीओसी का पार्ट है, ये करा दूंगा, इससे क्वेश्चन आने की संभावनाएं बहुत ही कम है। आइए दूसरा है स्टीरियो। स्टीरियो का मतलब है कनेक्टिविटी हमेशा सेम रहेगी, जो जहां लग रहा है साहब वहीं का वहीं लगेगा, ऐसे नहीं कि यहां से टूटकर यहां चला जाएगा, यहां वहां लग रहा है वहीं का वहीं, लेकिन उसका कॉन्फ़िगरेशन क्या रहेगा, डिफरेंट। इसमें क्या होता है, एक तो होता है कॉन्फ़िगरेशनल जिन्हें ट्रू कहते हैं, एक तो पढ़ देंगे ज्योमेट्रिकल और एक पढ़ेंगे ऑप्टिकल isomerism, ठीक है ना, और दूसरा पढ़ते हैं conformational isomerism, rotation around a single bond. तो सबसे पहले आपको बताता हूं थोड़ा सा कन्फॉर्मर के बारे में। देखिए कन्फॉर्मर होता है ना, उसमें क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है कन्फॉर्मेशन में। लेकिन देखो होता क्या है, सिंगल बॉन्ड के अक्रॉस रोटेशन से बनते हैं, सिंगल बॉन्ड के अक्रॉस रूम टेम्परेचर में मॉलिक्यूल घूमते रहते हैं, जहाँ स्टेबल हो जाए एकदम स्टेबल उसे कन्फॉर्मर कहते हैं। ये सब जितने बनते हैं इनको कन्फर्मेशंस कहते हैं, ये सब बातें हैं। लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि इथेन के जो कन्फर्मर्स होते हैं, जो डिफरेंट फॉर्म बनती है, जितनी कन्फर्मेशंस बनती हैं, उसमें कौन से कौन सबसे ज्यादा स्टेबल है। इथेन का मॉलिक्यूल दो कार्बन वाला है, सच मारे दो कार्बन वाला, कैमरा में देखो, और यहाँ पर इस कार्बन पे तीन हाइड्रोजन लग रहे हैं, पीछे भी तीन हाइड्रोजन लग रहे हैं, और जैसे ही देखोगे जहाँ हाइड्रो मैक्सिमम रिपल्सन यहां किसमें होगा, हाइड्रोजन हाइड्रोजन में, इसे कहते हैं साहब एक्लिप्स। क्या कहते हैं? एक्लिप्स। और यहां जैसे घूम के साठ डिग्री पे जाएगा तो इसका नाम क्या होता था, साठ डिग्री पे जाएगा तो स्टैगर्ड, फिर एक सौ बीस डिग्री पे जाएगा एक्लिप्स, और ये क्या होता है स्टैगर्ड। लेकिन आपको पता है एक्लिप्स और स्टैगर्ड के बीच में जितनी भी बनी, मान लो एक डिग्री पे बना, पांच डिग्री पे बना, छह डिग्री पे बना, वो सब के सबको क्या कहते हैं, स्क्यू फॉर्म। तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन हो गया, स्टैगर्ड। इसके बाद कौन हो गया, इसके बाद कौन हो गया, स्क्यू, इसके बाद एक्लिप्स। एक्लिप्स में क्या होता है आपको पता है, टोर्सिनल स्ट्रेन, स्टीरिक स्ट्रेन, जो एटम है वो एकदम एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं, तो बॉन्डिंग, बॉन्ड का भी रिपल्सन और एटम के रिपल्सन दोनों मैक्सिमम होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है इसमें सबसे ज्यादा स्टेबल कौन होगा, इथेन का पूछे तो स्टैगर्ड, स्क्यू और एक्लिप्स। यदि आप लोगों को नॉर्मल ब्यूटेन में पूछा जाए कौन से, यही पूछा जाएगा टू थ्री बॉन्ड के अक्रॉस, यही पूछा गया है टू थ्री बॉन्ड के अक्रॉस। ये ब्यूटेन का मॉलिक्यूल है, एक दो तीन चार, दो और ये तीन नंबर है। फ्रंट कार्बन पर आप लोग देखोगे तो यहां पर एक मिथाइल है, दो हाइड्रोजन है। बैक पर आप देखोगे तो एक मिथाइल है, दो हाइड्रोजन है। समझ में ये होगा, एक मिथाइल दो हाइड्रोजन है, एक मिथाइल दो हाइड्रोजन है। जैसे ही आप लोग देखोगे मिथाइल मिथाइल में आपस में क्या हो रहा है, टन टनाटन। जहां मैक्सिमम टन टनाटन है उसे हम लोग क्या कहेंगे साहब, फुली एक्लिप्स। क्या कहेंगे, यहां पर मिथाइल मिथाइल के बीच में मैक्सिमम टन टनाटन है, फुली एक्लिप्स। जैसे आप लोग ये घूमकर जाएगा यहां पर, जैसे ये घूमकर यहां गया, समझ थोड़ा सा मॉलिक्यूल स्टेबल हुआ, इसे कहते हैं गॉच फॉर्म। यहां दो मिथाइल मिथाइल के बीच में टक्कर हो रही है, फुली एक्लिप्स्ड। इसको क्या कहते हैं, एक मिथाइल और हाइड्रोजन के बीच में मिथाइल आ गया, गॉच फॉर्म। वापस मिथाइल हाइड्रोजन से टकरा रहा है, पार्शियल एक्लिप्स्ड। दोनों मिथाइल अपोजिट साइड पे जा चुके हैं, एंटी फॉर्म। क्या कहेंगे इसको हम लोग कहते हैं एंटी फॉर्म। क्या कहते हैं, एंटी फॉर्म। तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा पता है, एंटी फॉर्म, क्योंकि यहां पर मिनिमम एस एस और टी एस होती है, ठीक है ना। इसके बाद कौन सा होगा, इसके बाद जाएगा गोच फॉर्म। कौन सा जाएगा, गोच फॉर्म, क्योंकि मिथाइल के सामने हवा है, लेकिन मिथाइल एक हाइड्रो इस मिथाइल के पास में है, इसलिए थोड़ा पास में होने के कारण ये थोड़ा कम स्टेबल। यहां पर मिथाइल और हाइड्रोजन टकरा रहे हैं, बड़ा छोटे के साथ टकरा रहा है, पार्शियल एक्लिप्स्ड। और लास्ट में आप जानते हो फुली एक्लिप्स्ड में तो दोनों मिथाइल मिथाइल टकरा रहे हैं। पूछा जाता है ड्यूरिंग कन्फॉर्मेशनल isomerism क्या बॉन्ड एंगल चेंज हो रहा है, जितना है उतने का उतना है, केवल क्या चेंज होता है साहब, बॉन्ड एंगल, बॉन्ड लेंथ कुछ चेंज नहीं होता है, केवल डाईहाइड्रल एंगल चेंज होता है। तो सर आप ये कह रहे हो यदि इस टाइप का आए तो एंटी ज्यादा स्टेबल है या स्टैगर्ड, एंटी एंटी स्टैगर्ड यही ज्यादा स्टेबल होते हैं? नहीं साहब, एक चीज और आपको ध्यान रखना है, यदि कहीं हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाए या strong electrostatic force of attraction लग जाए तो ज्यादा स्टेबल, गोच भी ज्यादा स्टेबल हो सकती है। जैसे इथाइलिन ग्लाइकोल है, ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है इथाइलिन ग्लाइकोल। इथाइलिन ग्लाइकोल में गोच फॉर्म में क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है आपस में, यहां वाली फॉर्म में, इस वाले OH और यहां वाले OH में हाइड्रोजन बॉन्डिंग ज्यादा हो जाती है तो अट्रैक्शन ज्यादा लगता है साहब, और आपको पता है ये इसकी एंटी से ज्यादा स्टेबल हो जाती है। दूसरा मान लो यहां OH लग रहा है, इसके पास एक्टिव H है, और दूसरे के पास यहां पर कोई G ग्रुप लग रहा है, जी में फ्लोरीन OH, NH2, एमीन, कोई भी एसिड वगैरह कुछ भी बनाओ, जहां जहां हाइड्रोजन बॉन्डिंग ज्यादा हो जाएगी वो गोच फॉर्म ज्यादा स्टेबल हो जाएगा एंटी फॉर्म से। आइए भाइयों, इनसे ज्यादा पढ़ने की कहीं जरूरत नहीं है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट में देखिए जीआई का कोई क्वेश्चन, जीआई में कुछ भी पूछा जाए आपसे तो जीआई के रिगार्डिंग आपको बता देता हूं, आपसे क्वेश्चन आ सकता है कौन जीआई देगा। ये एम्स का क्वेश्चन है। देखो आपको बस दोनों टर्मिनल चेक करने हैं। क्वेश्चन देखो क्या है, जहां आपको रेस्ट्रिक्टेड रोटेटरी सिस्टम मिले उसके अक्रॉस आपको दोनों टर्मिनल चेक करने हैं। ये टर्मिनल T1 है, इस टर्मिनल T1 के ऊपर देखोगे दोनों हाइड्रोजन सेम है, और ये टर्मिनल T2 है, इसमें ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट अलग है, लेकिन T1 same है, ये जीआई नहीं देगा। जीआई देने के लिए जहां कहीं भी होता है उस कंपाउंड में सबसे पहले आपको आरआरएस ढूंढना है। आरआरएस डबल बॉन्ड के अक्रॉस भी हो सकता है, आरआरएस किसी रिंग के अक्रॉस भी हो सकता है, आरआरएस कोई allene system, spiro system, biphenyl ऐसे सिस्टम के अक्रॉस भी हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन चांस बहुत ही कम है, ऐसे कोई साधारण क्वेश्चन ही आता है रिंग या डबल बॉन्ड के अक्रॉस। यहां पर टर्मिनल T1 है और यहां टर्मिनल T2 है। जब इसको देख रहे हो तो केवल इसी को देखो, यहां पे दोनों हाइड्रोजन सेम सेम है, जीआई नहीं देगा। T1 और T2 दोनों अलग अलग होने चाहिए। टर्मिनल T1 और T2 दोनों अलग अलग हैं, मुस्कुरा के कहिए जीआई देगा। टर्मिनल T1 पर देखो, यहां पर एक हाइड्रोजन है और मेरे भाई एक क्लोरीन है। टर्मिनल T2 पर देखिए, यहां और यहां दोनों सेम सेम है, ये जीआई नहीं देगा। टर्मिनल T2 देखिए, T1 देखिए, एक हाइड्रोजन और एक क्लोरीन अलग है। T2 देखिए, यहां पर 2 डिग्री है, यहां पर 2 डिग्री है, यहां 2 डिग्री है, यहां 3 डिग्री कार्बन है। ये वाला और ये वाला दोनों अलग अलग हैं, फोर्थ आंसर जाएगा, कंपाउंड 4 नंबर वाला जीआई देगा। आगे देखिए साहब, कौन सा इसमें जीआई दे रहा है बताओ। आरआरएस किसमें है? इसमें आरआरएस ही नहीं है, इसमें, इसमें है साहब। टर्मिनल T1 पर देखो, एक मिथाइल एक हाइड्रोजन। T2 पर देखिए, एक मिथाइल एक हाइड्रोजन। आपको इसका दोनों है, ये इसके जैसे सेम, उससे कोई मतलब नहीं है, इंडिविजुअल देखो। ये टर्मिनल T1 है, एक हाइड्रोजन एक मिथाइल, T2 पर एक हाइड्रोजन एक मिथाइल, दोनों अलग अलग हैं, मुस्कुरा के कहो जीआई देगा। आरआरएस नहीं है, एल्काइन लीनियर स्ट्रक्चर के कारण कभी जीआई नहीं देती है। एक पूछा जाता है छोटा सा क्वेश्चन कि किसका डायपोल मोमेंट जीरो है, किसका डायपोल मोमेंट नॉन जीरो है। हाँ, तीसरा एक क्वेश्चन और करो। जैसे आप लोग देखोगे इसमें यहां टर्मिनल T1 है और ये टर्मिनल T2 है। T1 पर देखोगे दोनों मिथाइल सेम सेम है, जीआई नहीं देगा। तो बच्चों यहीं छोड़ देते हैं इसको, नहीं साहब। अब आगे देखो इधर आप रिंग को भी देखिए, इस रिंग पर आप लोग देखो, इस रिंग को, इसको हटा दो चाहे, इस रिंग को देखो आप लोग, क्या इस रिंग पर एक हाइड्रोजन और एक मिथाइल अलग है टर्मिनल टी वन? क्या पर आपको एक हाइड्रोजन और एक मिथाइल अलग है टर्मिनल टी टू? यदि टर्मिनल टी वन है ये भी अलग है, टी टू अलग है, गिव जी आई, ये कंपाउंड हमेशा ज्योमेट्रिकल isomerism देंगे, ठीक है ना। आइए क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई कौन सा ऐसा कंपाउंड है समझ में आ रहा है जिसका डाइपोल मोमेंट जीरो है, किसका ऐसा है कि डाइपोल मोमेंट जीरो है। पता है आप लोग देखो यहाँ कार्बन है, इससे क्लोरीन है, क्लोरीन एक बॉल की तरह ऊपर घूम रहा है, तो इसमें कहां जाएगा, डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन इधर जाएगी, इसमें डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन इधर जाएगी, समझ में आ रहा है। दोनों जीरो कर देंगे, इसमें जितना ऊपर ये खींच रहा है उतना ही नीचे खींच रहा है। साइनाइड की लीनियर स्ट्रक्चर है, ये जितना ऊपर ले रहा है उतना ही नीचे, ये जितना ऊपर जा रहा है समझ मारना उतना ही नीचे यहां पर भी आ रहा है। इसमें भी डाइपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, म्यू जीरो हो जाएगा। इसमें भी क्या हो जाएगा, जीरो, अपनी एक्सिस पे घूमता रहता है, डाइपोल मोमेंट जीरो हो जाएगा, क्लोरीन हो साइनाइड हो। ये मोनो एटॉमिक है साहब, ये डाई एटॉमिक लीनियर है। अब मैंने आपको अच्छे से बताया कभी भी, और ये क्वेश्चन आते कहां है, जहां ऑर्थो पोजिशन है मेटा पोजिशन है वहां नॉन जीरो ही होता है। ये क्वेश्चन है कि बेंजीन पे पैरा पोजीशन पर डाइपोल मोमेंट कब जीरो होगा, जब भी आप मोनो एटॉमिक लग रहे हो इस टाइप के क्लोरीन ब्रोमीन तो जीरो होगा, साइनाइड एल्काइन कोई लग रहा है तो जीरो होगा, ये फेमस क्वेश्चन है। लेकिन यहां पर डाई एटॉमिक एंगुलर ग्रुप लग रहे हो, O H O H, O C S three, O C S three, S H S H, carboxylic acid, तो ये सारे के सारे ग्रुप क्या होते हैं, नागराज ऐसे घूमते रहते हैं, एक का इधर जा रहा है एक का इधर जा रहा है, और इस केस में ये घूमते रहते हैं, इनफाइनाइट कंफर्मेशंस बनाते हैं, इनमें हमेशा डाइपोल मोमेंट नॉन जीरो रहेगा, ये ध्यान रखना है। एक आपसे बॉइलिंग पॉइंट का क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं आपको बताता हूं बॉइलिंग पॉइंट में हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखते हैं, बॉइल डाइपोल डाइपोल देखते हैं, वॉन्डर वॉल देखते हैं, ब्रांचिंग देखते हैं। लेकिन एक नॉर्मल सा आपसे पूछा जाए कि यदि मॉलिक्यूलर वेट सेम है तो आपको सबसे ज्यादा एमाइड का होगा, क्योंकि इसका डाइपोल भी स्ट्रॉन्ग बनता है और बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है, साथ में हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी करता है। इसमें डाइपोल के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, एसिड करता है, एसिड समझ में आ रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड। इसके बाद कौन जाएगा साहब, अल्कोहल। इसके बाद कौन जाएगा साहब, एमीन। इसके बाद कार्बोनिल कंपाउंड, और ये कौन है साहब, लास्ट में एल्केन जाएगा। कौन जाएगा, एल्केन। ये बॉइलिंग पॉइंट का क्वेश्चन है। मैं आपको बताता हूं, कुछ भी पूछा जाए आपसे सिस ट्रांस कभी भी, समझ मारना, जनरली बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, डाइपोल मोमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, समझ मारना। और आपको मेल्टिंग पॉइंट पूछा जाए तो सिमेट्री, समझ मारना, सिमेट्री से देखना है। मॉलिक्यूल जितना ज्यादा सिमेट्रिक होगी तो उसकी पैकिंग एफिशिएंसी ज्यादा होगी, पैकिंग ज्यादा होगी तो उसका मेल्टिंग पॉइंट भी ज्यादा होता है। आइए ऑप्टिकल isomerism, ऑप्टिकल isomerism देन है साहब पोलरीमीटर की। जो कुछ भी आप देखते हो आज तक वो सारे का सारा ये ऑप्टिकल isomerism पोलरीमीटर की देन है। एग्जाम 5 मई को आपको कंधे पर पोलरीमीटर उठाकर ना ले जाना पड़े, ना वो अलाउड है, इसलिए मैं आपको बता देता हूं भाई, मैं कभी नहीं बता पाऊंगा कि लाइट मारने पर कंपाउंड डेक्स्ट्रो है लीवो है, बस ये बता पाऊंगा कि जब हम लाइट मारेंगे तो ये रेस्पॉन्स देगा या नहीं देगा, या तो वो डेक्स्ट्रो देगा या लीवो देगा। एक शब्द आपके सामने लिखा आएगा कायरल।
देखो मैं आपको बता देता हूं कायरल, यदि तुम्हारे सामने कभी पूछा जाए कि संसार के सारे chiral molecule always optically active होते हैं, बिल्कुल सही बात है। कायरल का मतलब ऑप्टिकली एक्टिव, कायरल एक ग्रीक वर्ड है, इसे हिंदुस्तान में अनसिमेट्रिकल कहते हैं। संसार के सारे chiral molecule always optically active होते हैं, यस सर। संसार के अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, यही है। एक कायरल मॉलिक्यूल, एक कायरल मॉलिक्यूल का मतलब है सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल, और यदि एक कायरल हो जाए, सिमेट्रिकल हो जाए तो ऑलवेज ऑप्टिकली इनएक्टिव। मतलब लड़ाई किसकी चल रही है साहब, कायरल और एक कायरल की। समझ में आ रहा है? कायरल है तो ऑलवेज ऑप्टिकली एक्टिव, एक कायरल है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव। लेकिन दोनों को समझाने बीच में कौन आया, कायरल सेंटर। समझ मारना, कायरल सेंटर। कायरल सेंटर क्या होता है, sp3 वाला एटम होता है जिसके चार डिफरेंट ग्रुप लगे होते हैं, ये कायरल सेंटर है। जनरली एक कायरल सेंटर जिसके पास होता है वो कंपाउंड हमेशा ऑप्टिकली एक्टिव होगा, या तो होगा डेक्स्ट्रो या लीवो होगा, जनरली एक कायरल सेंटर वाला। लेकिन किसी के कायरल या ऑप्टिकल एक्टिव या अनसिमेट्रिकल होने के लिए कायरल सेंटर का होना जरूरी नहीं है। Chiral centre is not a necessary condition for a molecule to be optically active, without इसके भी हो सकता है। लेकिन सर ये तो एक वाला हुआ, एक से ज्यादा है तो अपने को कभी ऐसा नहीं बोलना है कि एक से ज्यादा कायरल सेंटर आ गया तो भाई ये ऑप्टिकली एक्टिव है, ऑप्टिकली इनएक्टिव है। उसमें कहना लोचा है, पहले मैं चेक करूंगा, जिसमें एक से ज्यादा कायरल सेंटर आ जाए उसमें यदि कोस प्रेजेंट हो जाए या पोस प्रेजेंट हो जाए या दोनों प्रेजेंट हो जाए, इनको कहते हैं सिमेट्री एलिमेंट। यदि कोस पोस या दोनों प्रेजेंट होता है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव, लेकिन यदि उसमें कोस भी एब्सेंट है, पोस भी एब्सेंट है, एक से ज्यादा कायरल सेंटर वाला है तो optically active. Sir cos पोस का मतलब क्या होता है? कोस का मतलब होता है कोस को हमेशा देखना होता है, चलना होता है। जहां बीच में सेंटर में खड़े हो जाइए, जितना आगे चल रहे हो उतना पीछा चलिए, जितना आजू चल रहे हो उतना बाजू चलिए, जितना ऊपर चल रहे हो नीचे चल रहे हो, स्ट्रेट लाइन खींचिए। आपको स्ट्रेट लाइन पर चलने पर यदि सेम जगह आपको सेम, सेम लाइन पर सेम जगह सेम डिस्टेंस पर यदि सेम चीज मिल रही है तो उसमें कोस प्रेजेंट है। कोस कभी काटी नहीं देखी जाती है, कोस हमेशा देखी जाती है। तीन चीज में कोस हमेशा एब्सेंट रहेगी। एक तो जैसे तीन पांच की रिंग है, तीन की रिंग है, पांच की रिंग है, ऑड नंबर वाली रिंग है, इसके ऊपर आपको वैश डैश बनाकर कुछ भी दे, हमेशा कोस एब्सेंट रहेगी। संसार के ऐसे मॉलिक्यूल जो सिस ट्रांस isomerism बना रहे हैं, सिस ट्रांस जिनका नोमेनक्लेचर कर रहे हैं, उनमें सिस आइसोमर में हमेशा कोस एब्सेंट होगी। और संसार के ऐसे कंपाउंड जो कि टेट्राहेड्रल मॉलिक्यूल बनाते हैं, टेट्राहेड्रल एनवायरनमेंट, ये वाली वी तो ऐसी होती है और ये वाली भी ऐसे होती है, वो हमेशा उनमें कोस एब्सेंट होती है। तो आपको क्या कहा, एक तो साहब तीन पांच सात की रिंग में कोस एब्सेंट है, सारे सिस आइसोमर में कोस एब्सेंट है, और ऐसे कंपाउंड जो टेट्राहेड्रल एनवायरनमेंट बनाते हैं उनमें कोस एब्सेंट होती है। नेक्स्ट में आइए पोस। पोस को सबसे पहले हमें देखना होता है, वो काटना होता है, उसको देखना था, इसको काटना है। जब हम इसको काटेंगे पोस को, समझ में आ रहा है, पोस को हम काटेंगे, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले देखो, हमें एक आपको तलवार दे देनी है, तलवार देकर इन कंपाउंड्स को काटना है, ठीक है ना। लेकिन जब आप इसको काट दो तो कटने के बाद जहां से आप काट रहे हो उसके बाद कटने के बाद दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज होने चाहिए। जहां से काटा, कटने के बाद जैसा ये है वैसा ये, एक दूसरे की मिरर इमेज होना चाहिए। जैसे ये कंपाउंड है, इसको जैसे आप काटोगे यहां से काटा है, और ये कौन सा प्रोजेक्शन है, फिशर। तो आपको मैं हमेशा बताता था यहां ये एसिड है, नीचे भी एसिड है, ये H है, ये OH है, ये HOH है, और यहां से काटोगे तो OH के नीचे OH, H के नीचे H, एसिड के नीचे एसिड। अब लास्ट टाइम है ये चीजें समझ में नहीं आ रही तो यहां से काट के देख लेना, OH के नीचे OH है, H के नीचे H है, एसिड के एसिड नीचे है। तो इसमें पोस आ गई है, और पोस आ गई तो ये कंपाउंड क्या है, ऑप्टिकली इनएक्टिव, समझ मारना। और ऐसा कंपाउंड जिनमें एक से ज्यादा कायरल सेंटर होते हैं और साथ के साथ पोस आ जाती है तो उन्हें मीजो कहते हैं। क्या कहते हैं, मीजो कंपाउंड, ठीक है ना। ये मीजो कंपाउंड है कायरल सेंटर के साथ। और एक मैं आपको बता देता हूं, मतलब सर जिनमें कायरल सेंटर है और एक कायरल सेंटर है ऑलवेज ऑप्टिकली एक्टिव, सर एक से ज्यादा कायरल सेंटर है, कोस आ गया ऑप्टिकली इनएक्टिव, पोस आ गया ऑप्टिकली इनएक्टिव, लेकिन उनको क्या कह देते हैं एक शब्द में, मीजो। सर एक कायरल सेंटर बिना कायरल सेंटर के और उसमें कोस पोस नहीं है, ऑप्टिकली एक्टिव, कोस पोस ना हो, पूरी ऑप्टिकल isomerism कायरल सेंटर और कोस पोस के आजू बाजू ही घूमती है, ठीक है ना। इससे आगे वाला कंपाउंड देखो, ये टेट्राहेड्रल वाला हमेशा आता है, टी वन है और ये टी टू है। यदि आपको इस टाइप में दो डबल बॉन्ड आ रहे हैं, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड और ये ऐसी स्ट्रक्चर है, यदि यहां भी अलग यहां भी अलग, यहां भी अलग यहां भी अलग, टेट्राहेड्रल एनवायरनमेंट है, यहां भी अलग है यहां भी अलग है, ऑप्टिकली एक्टिव। ये देखो दोनों रिंग है, दोनों रिंग ऐसे हैं, एक रिंग ऐसे है, एक रिंग ऐसे है, तो दूसरी रिंग ऐसे है। यहां पर ये भी टेट्राहेड्रल है, ये भी अलग, ये भी अलग, ये भी अलग, ये भी अलग, ये भी टेट्राहेड्रल, ये भी टेट्राहेड्रल, समझ मारना। तो ये भी ऑप्टिकली एक्टिव है और ये भी ऑप्टिकली एक्टिव है। यहां पर भी ये क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव, समझ मारा। यहां पर क्या हो जाएगा, ये ऑप्टिकली एक्टिव, दोनों जगह ऑप्टिकली एक्टिव है, ठीक है ना। आओ मीजो कंपाउंड, मीजो क्या होते हैं मैं आपको बताता हूं। संसार के ऐसे कंपाउंड, सर मीजो का मतलब होता है जिनमें एक से ज्यादा कायरल सेंटर होता है और साथ के साथ उनमें सिमेट्री एलिमेंट होता है। तो ऐसी चीज जिनमें कायरल सेंटर हो और साथ के साथ सिमेट्री एलिमेंट हो, ऐसे कंपाउंड जिनमें कायरल सेंटर के साथ सिमेट्री एलिमेंट हो तो उन्हें हम मीजो कहते हैं। मीजो के कभी शीशा लगाने की कोशिश मत करना, मीजो और उसकी मिरर इमेज सेम ही होती है, समझ मारना। मीजो और उसकी मिरर इमेज सेम ही होती है। मीजो कंपाउंड और इसकी मिरर इमेज हमेशा सेम होती है, ठीक है ना। मीजो के कभी शीशा, आपको पूछा चाहे मीजो कायरल है या ए कायरल है, ए कायरल मॉलिक्यूल है। Meso compound represent its identical, meso की मिरर इमेज होती है वो हमेशा उसी को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है ना, रिप्रेजेंट करती है। तो इसकी जो मिरर इमेज होगी वो सेम ही है, क्योंकि इसको ऊपर घुमा के रखोगे तो सेम है। मीजो कायरल है कि ए कायरल है, क्या ना, मीजो ए कायरल कंपाउंड है सर, ठीक है ना। मैं पूछूंगा बताओ, मीजो और उसकी मिरर इमेज सेम ही कंपाउंड है सर, कायरल सेंटर के साथ सिमेट्री एलिमेंट होता है। मीजो ऑप्टिकल इनएक्टिव किसके कारण होता है, ड्यू टू इंटरनल कंपनसेशन। ये इधर आएगा तो ये इधर जाएगा, इंटरनल कंपनसेशन के कारण नेट रोटेशन जीरो हो जाता है। कान में बाली और गले में रुमाल पहनकर बैठा था, याद आया, एक बार लाइट को इधर एक बार लाइट को इधर, नेट रोटेशन जीरो कर देगा, उसे कहते हैं मीजो।
मीजो के ध्यान रखना है। रेसमिक मिक्सचर कुछ नहीं होता है, एक कंपाउंड है और एक ये है कंपाउंड और उसकी मिरर इमेज। जहां कहीं भी आपको पूछा जाए कोई कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है तो कहना एक वो है और एक उसकी मिरर इमेज है। तो ये कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है, इसकी मिरर इमेज है, समझ मारना। ये दो डिफरेंट कंपाउंड है, ये डेक्स्ट्रो है तो वो लीवो है, ये लीवो है तो डेक्स्ट्रो है। इनको भी, इसको भी इस कंटेनर में मिला दिया, इसको भी इस कंटेनर में मिला दिया, एनाइसोमेरिक मिक्सचर कर दिया। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, रेसमिक मिक्सचर। लेकिन ये इधर और ये इधर दो अलग कंपाउंड का रोटेशन है, तो ये एक्सटर्नल कंपनसेशन के कारण क्या हो जाता है, जीरो। दोनों परफेक्ट, जितना कचरा हो गया वो तो रेसमिक मिक्सचर कहलाता है, थोड़ा बहुत बच जाता है, समझ मारना। यदि बच जाए कचरे के बाद उसे कहते हैं एनाइंशियोमेरिक एक्सेस या ऑप्टिकल प्योरिटी, ठीक है ना। एनाइंशियोमर्स क्या होते हैं, मान लो तुम्हें कोई कंपाउंड दे दे और वो तुम्हें लगे एक कायरल सेंटर वाला है, क्या बनाएगा, कहना है सर एनाइंशियोमर्स ऑप्टिकली एक्टिव है, क्या बनाएगा, एक वो और एक उसकी मिरर इमेज। तो कंपाउंड और उसके मिरर इमेज में जो रिलेशन होते हैं उन्हें एनाइंशियोमर्स कहते हैं। तुम्हें दे दे, सब कुछ सेम है, ये हमेशा क्या होते हैं, इन लाइट के प्रति रोटेशन डिफरेंट। ऐसे ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स, ऐसे ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स जो एक दूसरे की non super imposable mirror image होती हैं। ये ऑप्टिकली एक्टिव है क्योंकि कटेगा नहीं, क्लोरीन ब्रोमीन कायरल सेंटर भी है, और ये कटेगा नहीं, ऊपर क्लोरीन है नीचे ब्रोमीन है, और ये इसकी क्या है, मिरर इमेज। एक कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है, एक तो वो और एक उसकी मिरर इमेज, एनाइंशियोमर्स, समझ मारना। ऐसे स्टीरियो आइसोमर्स जो एक दूसरे की मिरर इमेज ना हो, जैसे सिस की मिरर इमेज ट्रांस नहीं होती है, सिस और ट्रांस क्या होंगे आपस में, डायस्टीरियोमर्स, ठीक है ना, जो एक दूसरे की मिरर इमेज ही नहीं होती है, समझ मारना। और इनको हम लोग सेपरेट कर सकते हैं। डायस्टीरियोमर्स कौन होते हैं, दो कन्फॉर्मर्स हो सकते हैं, जैसे ये फुल्ली एक्लिप्स्ड है, इसका गोच के साथ क्या रिलेशन है, कुछ नहीं है, तो आपस में क्या है, डायस्टीरियोमर्स है। सिस ट्रांस क्या है, जनरली डायस्टीरियोमर्स होते हैं। ये कंपाउंड देखो क्या है, ये कंपाउंड है मीजोटार्ट्रिक एसिड, ये कंपाउंड क्या है, ये ऑप्टिकली एक्टिव टार्ट्रिक एसिड, समझ मारना। इस OH के सामने देखो क्या है, एच आ रहा है, समझ मारा, OH के सामने OH आ रहा है, एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है। तो संसार के ऐसे कंपाउंड जो एक दूसरे की मिरर, स्टीरियो आइसोमर्स जो एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, डायस्टीरियोमर्स। आपको सारे एपीमर्स बताए हुए मेरे ग्लूकोज के, समझ मारना, ग्लूकोज के एपीमर बताए हुए हैं, C two epimer, C three, C four, C five, ये सारे के सारे एपीमर क्या होते हैं, डायस्टीरियोमर्स। एक होता है capital D capital L configuration, आपको बताया था कैपिटल डी कैपिटल एल एक स्टैंडर्ड कॉन्फ़िगरेशन है जिसका साथ स्मॉल डी या स्मॉल एल से कोई रिलेशन नहीं है, ये माना हुआ है किसका, ग्लिसरल्डिहाइड का। हम लोगों ने ग्लिसरल्डिहाइड ग्लिसरल्डिहाइड किया था तो ये मॉलिक्यूल अपने सामने आ गया था। यदि ये आ गया, इस पर OH है वो राइट साइड में है, तो इसे कहते हैं कैपिटल डी। ये संसार का सबसे छोटा कार्बोहाइड्रेट है, समझ मारे, ग्लिसरल्डिहाइड। जितने भी कार्बोहाइड्रेट आते हैं वो इसको धोख देते हैं और इसी से सारे बने हैं, फिशर और किलानी ने मिलकर बनाया था। इसमें एक कायरल सेंटर है, OH राइट साइड में तो कैपिटल डी, लेफ्ट में तो कैपिटल एल। ये कैपिटल डी है तो कैपिटल एल वो होगा जो इसकी मिरर इमेज है। सर एक से ज्यादा कायरल सेंटर आ जाए तो हम लोग इस केस में लास्ट कायरल सेंटर को देखते हैं। लास्ट कायरल सेंटर में OH राइट लेफ्ट साइड में तो ये कैपिटल एल है, और कैपिटल एल है तो कैपिटल डी कौन होगा, वो होगा जो इसकी मिरर इमेज है। दुनिया में कैपिटल डी ग्लूकोज है तो कैपिटल एल ग्लूकोज वो होगा जो उसकी मिरर इमेज होगी। एक आपसे RS configuration, most most important RS configuration.
जब भी आपसे आरएस कॉन्फ़िगरेशन के बारे में पूछा जाए तो आप लोगों को देखना है कायरल सेंटर पे। ये एक चीज देखो, चार नंबर तुम्हारी तरफ है या तुमसे दूर है। यदि चार नंबर तुमसे दूर हो, कभी दूर का मतलब वर्टिकल लाइन, तुमसे दूर हो, clockwise R anti clockwise S, इसके अलावा कुछ नहीं करना। एक नंबर पर कौन आएगा? क्लोरीन। दो नंबर पर कार्बन से ब्रोमीन लग रहा है, दो, तीन और चार। एक से दो, दो से तीन, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलोगे तो आर, तो ये क्या हो जाएगा? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलोगे तो ये एस, थ्री एस है, क्योंकि इसकी नंबरिंग नीचे से करेंगे एक दो तीन चार, क्योंकि यहां पर ब्रोमीन है। इसमें देखो एक दो तीन चार, समझ मारना। इसमें क्या होगा, एक से दो, दो से तीन, कौन सा है? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो ये हमारी तरफ है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एस, तो ये हो जाएगा आर, तो ये हो जाएगा टू आर थ्री एस, समझ मारना। इस तरीके से आप लोग आराम से निकाल लोगे। नंबरिंग नीचे से करेंगे, एक नंबर ब्रोमीन को, दो नंबर क्लोरीन को, तीन नंबर इसको, समझ मारे, तीन नंबर ये, तीन नंबर इसको और चार नंबर इसको। तो एक से दो, दो से तीन, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है, एंटी क्लॉक एस, तो जो आएगा उसका उल्टा आर, ये टू आर है और ये क्या हो गया थ्री एस है। जैसे इसमें देखो एक नंबर पर कौन है, ओएच ग्रुप, दो नंबर पर कौन आएगा, इथाइल, तीन, एक से दो, दो से तीन, चार नंबर क्या है, तुमसे दूर आर, बस ये है, ठीक है ना। इस तरीके से बस इतने इतने टॉपिक थोड़े से माइंड में रखिए। आपका ऑप्टिकल, आपका ज्योमेट्रिकल, आपका कन्फॉर्मर इतना बड़ा टॉपिक है जिसमें आपको पांच दिन भी खा सकता है, लेकिन आपको पंद्रह बीस मिनट में ये मैंने करवा दिया है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट, ये प्रमोशन नहीं है, जस्ट इंफॉर्मेशन, कोटा सेंटर पर मेरा इक्कीस मई से ड्रीम बैच आ रहा है, सच मारा ड्रीम बैच, बहुत ही सारी धांसू फैकल्टी है, मैं हूं एक M sir, R S sir है, बाकी कोटा की टॉप मोस्ट फैकल्टी फिजिक्स के अंदर है, टॉप मोस्ट फैकल्टी बायोलॉजी के अंदर है। किसी भी टाइप की आपको कोई प्रॉब्लम हो, कभी भी आपको एक यूनिवर्सल नंबर दे रखा है, उस पर मैसेज करने seven eight seven eight two one one seven six one, second है ना, seven eight seven eight two one one seven six one, इस पर आपको दुनिया का हर चीज मिलती है, ठीक है ना, कोई भी प्रॉब्लम हो। दूसरा मैं एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देता हूं, आज हुई है अट्ठाईस, तीस की रात तक हमारे जो ऑनलाइन Subscription पांच हजार में मिल रहे हैं वो बंद हो जाएंगे। पता है आज एक साल का केवल पांच हजार रुपए में मिल रहा है, इसके बाद ये तीस हजार रुपए का हो जाएगा। दो साल वाला आपको दस हजार में मिल रहा है, वो चालीस हजार का हो जाएगा। और इसी तरीके से आइकॉनिक एक पैंतालीस का और एक साठ हजार रुपए का हो जाएगा। अभी जो भी बच्चे रिक्वायरमेंट है, जिनको बेचारे टेंथ क्लास में अच्छी एजुकेशन नहीं हुई, प्लीज आप सभी लोगों को शेयर करिए। मेरी पर्सनल गाइडेंस में आने के लिए, मेरी मेंटोरशिप में आने के लिए, मेरे से सीखने के लिए, मेरे टीचर्स का एक्सेस लेने के लिए आप लोग कोड यूज करेंगे SKCLIVE और इसी नंबर पर मेरे को बताएंगे सर मैं आपकी मेंटोरशिप में हूं, ठीक है ना, मैं उसको उस ग्रुप में जोड़ दूंगा। तो सर क्या आप ऑनलाइन पढ़ाते हैं? मैं पूरा ऑनलाइन पढ़ाता हूं, कोटा सेंटर पे मेरा ऑफलाइन बैच भी आता है। ऑनलाइन में इलेवंथ क्लास में पढ़ाता हूं निम्बस बैच में, जो कि हमारा तीस तारीख से आया है, नेक्सस सत्रह से आया है और दूसरा वर्जन टू पॉइंट ओ आ रहा है अभी तीस से ही, ठीक है ना। और फिनिक्स बैच सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ड्रॉपर बैच है, वो राजाओ आ रहा है एट्थ मई से, हमारा सुपर सिक्स की टीम का सुपर सिक्स। मैं हूं Prateek Jain sir, A K M sir, R S sir, एजी सर, प्रणव सर, ये इसमें मचाने वाले हैं। चलिए आप लोग जबरदस्त एनर्जी के साथ मुझे अभी कमेंट्स में बताएंगे नेक्स्ट टॉपिक आपको कौन सा बता दूं ऐसे ही, और जो आपको सब मैंने बताए इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, ये थोड़ा सा माइंड में रखिए। जबरदस्त, चलिए best of luck, thank you.